Hello friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर पर ही aloe vera gel से मॉइस्चराइज़र बना सकते हैं। ये बहुत ही इजी मेथड है, आप आसानी से इसे बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। अब इस तरह से मैंने एलोवेरा की कुछ पत्तियां ले ली हैं और इसे सबसे पहले हम इस तरह से साइड से कट कर देंगे। दोनों तरफ से हमें इसे कट ले, कट कर लेना है। उसके बाद ये ऊपर से इस तरह से पत्ती को काटेंगे और अंदर का जो इसका ये जेल है वो हम अच्छे से एक स्पून की मदद से एक कटोरी में निकाल लेंगे, क्योंकि हम इसी का इस्तेमाल करने वाले हैं हमारा मॉइस्चराइज़र बनाने के लिए। तो इस तरह का वाइट कलर का हमें जेल चाहिए होगा, बाकी पत्तियों को हम डिस्कार्ड कर देंगे। तो यहाँ पर ये चार पत्तियों में से मेरा इतना जेल निकल आया है। इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे हाथों की मदद से या फिर स्पून की मदद से। इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, हमें कोशिश करनी है कि ये थोड़ा स्मूथ बन जाए। मैं यहाँ पर हैंड्स की मदद से ही इसे स्मूथ कर रही हूँ। एलोवेरा के गुण तो हम जानते ही हैं, हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पर अब मैंने इसे एक छन्नी के थ्रू हम इसे छान लेंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल हल्का लिक्विड चाहिए हमारे जेल का, गुठलियाँ नहीं चाहिए। तो यहाँ पर हमने ये इस तरह से लिक्विड निकाल लिया है। अब इसके अंदर मैं डालूंगी ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को बहुत ही स्मूथ करता है। अगर हमारी स्किन में किसी भी तरह की रूखापन है तो ग्लिसरीन इसे दूर कर देता है। तो यहाँ पर मैं आधा चम्मच aloe vera gel के अंदर ग्लिसरीन डाल रही हूँ, जिससे कि ये और भी इफ़ेक्टिव होगा। और साथ ही साथ ये मैं gulab jal ले रही हूँ। gulab jal भी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये मैं वन टेबल टीस्पून ले रही हूँ। ये मैंने घर पर ही बनाया है, इसकी वीडियो का लिंक भी मैं शेयर कर दूँगी। घर पर बना हुआ gulab jal ज़्यादा बेटर होता है अगर हम कोई होम रेमेडी में क्रीम वगैरह बना रहे हैं। अगर आप रेडीमेड लेंगे तो वो इतना इफ़ेक्टिव नहीं होगा। तो आप घर पर ही gulab jal भी बना सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट का पतंजलि का gulab jal यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ये एक खाली बॉटल ले ली है, ये मेरे मॉइस्चराइज़र की थी, अच्छे धोकर मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और इसी में अब मैं मेरा ये नया बना हुआ मॉइस्चराइज़र स्टोर करूँगी। इसे हम अच्छे से हिला लेंगे और आप देख सकते हैं स्किन पर ये बहुत ही स्मूथ कर देता है स्किन को और बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करता है।
इसे आप फ्रिज में कम से कम 10 से 15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। बाहर मत रखिएगा क्योंकि गर्मी का सीज़न है। अगर ठंड के मौसम में बना रहे हैं तो आप इसे बाहर भी रख सकते हैं। और ये आपकी स्किन को स्मूथ तो करेगा ही, साथ ही आपकी स्किन में हल्का सा गोरापन भी आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना मत भूलना। Thank you.